Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. ये जो आप प्लांट देख रहे हैं इसका नाम है lettuce, जिसे हम Salad patta भी कहते हैं। इसके हमें दो फ़ायदे हैं। पहला तो अगर आप इसे अपने garden में ऐड करते हैं, ये आपके garden में greenery प्रोवाइड करते हैं। स्पेशली इसका कलर देखिए कितना शाइनिंग कलर है इसका, एकदम लश ग्रीन जिसे कहते हैं, बिल्कुल चमकदार इसकी पत्तियां होती हैं। और दूसरा इसमें nutrients बहुत ज़्यादा होते हैं। ठीक है, आप इसे अपने सैंडविच में ऐड करिए या आप अपने इसे नॉर्मल खाने में ऐड करें, सलाद में ऐड करें, तो बहुत ही ज़्यादा इसमें nutrients पाए जाते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। तो आपने इसे यूज़ कैसे करना है? अगर आप इसे खाने में ऐड करते हैं, आपने इसके जो नीचे वाले पत्ते हैं उसे आप काटते जाएं, एक लीफ रोज़ या जितने भी आपने काटने हैं आप काटते जाएं, और ऊपर से मत काटें इसे। ये कैबेज की तरह होता है, जैसे पत्ता गोभी होती है ना, पत्ता गोभी बिल्कुल एक बॉल सी होती है, वैसे ये निकलते जाते हैं, इसमें से लीव्स निकलते रहते हैं और काफ़ी बड़ा हो जाता है ये प्लांट, मतलब ये फैलता है ज़्यादा। तो आप इसे ज़्यादा डीप पॉट में ना लगाएं, ज़्यादा शैलो पॉट में लगाएं, क्योंकि इसकी रूट्स फैलती हैं। ये तो मैंने ग्राउंड में लगाया हुआ है, तो आप इसके साइड साइड से साइड साइड से पत्ते रोज़ या जैसे भी आपने जब भी खाना है हार्वेस्ट करिए, और बीच से इसके पत्ते लीव्स और निकलते जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे ही आप करते रहें। और आप अपने इसके flowering plants के साथ विंटर में ही लगता है, आप इसे ज़रूर लगाएं। garden में भी अच्छा लगता है अपनी लीव्स के कारण, और खाने में भी आप इसे, अगर आपने इसे खाना नहीं भी है फिर भी ये ऑर्नामेंटल की प्लांट की तरह आप इसे ग्रो कर सकते हैं, बहुत सुंदर लगता है। इसमें रेड कलर भी आता है और कई कलर ऐसे हैं, कई प्लांट्स ऐसे होते हैं इसके lettuce के जिनके लीव्स थोड़े से कर्ल होते हैं, वो भी देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। जैसे ऑर्नामेंटल केल होता है, ऑर्नामेंटल कैबेज होता है, वैसे ही ये प्लांट भी होता है, बहुत सुंदर लगता है। और अगर आप एक बार इसे लगा देंगे अपने garden में तो इसके इतने सारे सीड्स बनते हैं ना, बहुत ज़्यादा सीड्स, आपको बाद में इसे इसकी नर्सरी से या कहीं भी कहीं से भी आपको इसकी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके सीड से ही ग्रो हो जाएंगे ये। मिट्टी आप इसकी सॉफ्ट मिट्टी बनाएं और वेल ड्रेन्ड मिट्टी बनाएं, उसमें इसकी जड़ें अच्छी तरीके से फैलती हैं और प्लांट भी अच्छा ग्रो करता है।
ज़्यादा आपने इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ, जब हम इसमें ज़्यादा ओवर वाटरिंग करते हैं तो क्या होता है, इसमें फंगस लग जाती है। ये देखिए, यहाँ पे ज़्यादा पानी खड़ा रहा तो इसमें देखिए पूरा ये नीचे से गल जाता है, इसकी जो स्टेम होती है वो गल जाती है। और देखिए इसमें कितनी फंगस लगी हुई है। ये ओवर वाटरिंग के कारण होता है। वाटरिंग आपने इसमें करनी है, इसकी मिट्टी आपने मॉइस्ट रखनी है। ये नहीं कि आप डेली पानी डाले जा रहे हैं और मिट्टी आपकी अभी पूरी तरीके से ड्राई नहीं हुई है। हल्की सी मॉइस्ट रखें, पर ज़्यादा ओवर वाटरिंग ना करें ताकि इसके पॉट में ज़्यादा पानी खड़ा ना रहे। हल्की सी मिट्टी मॉइस्ट रहनी चाहिए। और सनलाइट आप इसे चार पाँच घंटे की सनलाइट देते हैं तो बहुत अच्छा ग्रो करता है। अगर आप फुल डे या जब ज़्यादा विंटर में भी कई बार बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होती है, तब कई बार इसकी जब ज़्यादा तेज़ धूप में पूरे दिन की धूप में ये पड़ा रहता है तो कई बार इसकी लीव्स जो होती हैं वो विल्ट होने लग जाती हैं, क्योंकि इसके लीव्स में ही सारा न्यूट्रिशंस है। तो अगर हम ज़्यादा धूप में इसे रखेंगे तो इसके nutrients भी धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाते हैं, अगर आपने इसे खाने में यूज़ करना है। अदरवाइज़ आप इसे चार पाँच घंटे की धूप दें तो बहुत अच्छा ग्रो करता है ये। और खाने में भी आप इसे ज़रूर ऐड करें अगर पॉसिबल है आपके लिए तो। वैसे अगर आप इसे garden में भी ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा लुक देता है। खाद की इसे गोबर खाद ही डालें, ज़्यादा कोई केमिकल डालने की आवश्यकता नहीं है आपको। सिर्फ आप गोबर की खाद डालें, उससे ये अच्छा ग्रो होता है। अगर आप इसे फ्यूचर में अगर खाना भी चाहते हैं तो आपकी हेल्थ पे भी इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा, बुरा इफ़ेक्ट, साइड इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपने इसमें ऑर्गेनिक मैटर ही डाला है, गोबर की खाद या सब्जियों के छिलके। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।